प्यार भी में तैनाद इंस्पेक्टर की लापरवाही आई सामने खुद की पिस्टल का नहीं रख सकते ख्यार स्वाट एवं सर्विलांस टीम की काफी सतकता एवं खोज दिन के बाद पिस्टल बरामद हो सके पिस्टल शावस्ती निवरसी बाबादीन को लखनो के कमता चौराहे पर एक किराये के मकान में रहकर आटो रिक्षा चलाता है उसके पास बरामद हुई है पुलिस ने बताया क कि कल से लेकर बाबादीन की बुरी मंसा रही इसलिए तो तीन दिन तक वह नजदी की पुलिस चौकी पर कोई सूचन नहीं दे सका पिस्टल एवं बाई बरामद होने के बाद बाबादीन को ग्रफतार कर उचित कारवाही की जा रही है इक पिस चनवरी को प्यारबी में नुकते इस रिस्पेक्टर इटसाथ पड़े लापरवाही पूल तरीके से बाई निटा करके अपनी सरकारी पिस्टल को लखनव गए थे और वापस आ रहे थे और उस दवरान इनकी पिस्टल गिर गई थी बाएक सही लेकिन ये दो दिन तक उसको छिपाए रखे और अपने लेविल पर जैसा की ज्यानगारी में लिखोलते रहे तेज तारीक को इन्होंने संग्यान में डाला उसके बाद से इस संबंद में अभ्योग पंकित किया गया जूब उसके एक कस्टोडियन थे और तभी से लगातार हमारी स्वार्ट और सर्वलांस के टीमें लगी हुई थी और अपने तरीके से इन्होंने अन्विशन किया और ये पिस्टल बरामद हुई है जिससे बरामद हुई इसका नाम बाबादीन है यह लोवला स्रावस्ति कब इसके लिए रहने वाला है और यह रहकर के कामता पर किराय के मकान में और किराय का लेकर आटो रिक्सा चलाता था और इसको आटो रिक्सा चलाते समय ही ये सड़क पर गिरा मिला और इसको ले लिया दाई तुबनता था कि ये इसको ततकाल ने निकट के किसी पिलिस्चवके पर आने पर इसको लाते संग्यान में लाते ये ये पिस्टल थी ऐस अगर बुरा नहीं होता तो तुरंट संग्यान में लाए जाता हो सकता किसी को बेजता किसी अपराधी के इस हाथ में लगता और इससे कोई बड़ी दुर्गटना होने से बच नहीं है तुकि हमरे टीमें लगातार लगी रही बहुत टाइम नहीं मिला और अभी इसको यह लगा नहीं कि कूल टाइम मिला इसलिए रिकबरी भी होगे वरकिप्तारी भी होगे क्याला परवा अपरुद करें के खिलादी पर अभ्योग पंत्रित है और इसमें आप राधी कृत नहीं आरा और उसे ब्रुद सक्त दिवाई कारवाई करें